साथियों हमारे साइंटिस्ट ने आप सभी ने हमेशा मानवता की भलाए के लिए हमेशा अपना योगदान दिया है जिन छेत्रों में आपने बहतर काम किया है और जो देश के सामान ने मानवी के जीवन को आसान बनाने में महतपुर भूमी का निभाता है उसमें से एक है हमा भारत के मामले में भारत आज दुनिया का च्छटा सबसे बढ़ा मारकेट है और दुनिया का तीसरा सबसे देजी से बढ़ता हुआ वा जा रहे चांग ऑज बहारत से जादा देशों में निर्याद की जा रही है साथियों हमारे फार्मा सेक्टर के विकांस के पीछे काउंसिल अफ साइंटिफिक एन इंडिस्टियर डिसर्ट लैप्श यानि CSIR लैप्श जैसी तक्नीक की ताकत है CSIR लैप्श को इस बात का भी पूरा क्रेडिट जाता है कि दुनिया में मिलने वाली महंगी दवाएं आज देश में बहुत ही कम दामों में उपलब्दा है उनके पास जो दवा बनाने का ज्यान है और भारत के जंगलों में जो दवा से जुड़े पौधों का खजाना है उसे CSIR का और अधिक विस्तार प्ताय है मैं समझता हूँ कि अब हमारे फार्मा सेक्टर को और बायो टेक को और गति देने का समय आ गया है और इसके लिए जैनरीट्स और बायो सिमिलर्स की उप्रद्दियों में इनोवेशन्स को जोड़ना होगा साथियों काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एं इंडिस्टियल डिसेज द्वारा किया जा रहा एक और प्रयास सरानिया है एरोमा मिशन एरोमा मिशन के जरिये जम्मु किश्मील पुरुवोत्तर और चटिसगट के आधिवसिक इलाकों में अपना वो पहुँच बढ़ा रहा है और मुझे बताया गया है कि पिछले 18 महिनों में देश भर में करीब 3000 हेक्टर भूमी पर एरोमेटिक प्लांस की खेती को पहुँचाया गया है इसके लिए CSIR की पूरी टीम बढ़ाई के पात्र है अरोमेटिक प्लांस के अलावा बायो फ्यूल के मामले में भी CSIR बड़ी भूमी का निभा रहा है CSIR ने जो एविशन बायो फ्यूल बनाया है उसका सफल ट्रायल भी हो चुका है 27 अगर 2018 को पहली बार देहराल उन से दिल्ली तक यहां जुडाया गया था इससे भारत दुनिया के उन चुनिन्दा देशों में सामिल हो गया है जो बायो फ्यूल से जहाज उडा सकते हैं सिर्फ सिविल ही नहीं बलकि इस वर्ज गनतंत्र दिवस पर हमारी एर फोर्स के जेट ने भी बायो फ्यूल का इस्तमाद किया साथिवाब एक नए तरह के फ्यूल की जुरूरत पढ़ने वाली है अगले दो दसक में बिग डेटा मशिन लर्निंग ब्लॉक्चेइन आर्टिफिशल इंटलिजन्स जैसे कई नहीं तक्निक का दौर आने वाला है यह सारी तक्निक डेटा पर आधारित होगी और इसलिए अब कहां जाना लगा है कि दुनिया में नया इंधन डेटा ही होने वाला है इन नई जरूरों तक देखते हुए हमारी सरकार ने नेशनल मिशन और इंटर्डिसिप्रिनरी साइबर फिजिकल सिस्ट्रिम अभ्यान लाँच किया है करीब साड़े तीन हजार करोड इस अभ्यान पर खर्च किये जाने हैं इसके तहट अगले पांच साल में रोबोटिक्स, आर्टिफिशल इंटलिजिजिन, डिजिटल मैनिफेक्टिरिंग, बिग डेटा एनालिसिस, क्वांटम कम्मुनिकेशन, एंड इंटरनेट अफ तिंक्स के आर एंडी को बढ़ा मिलेगा